So hi this is Prabhat Ranjan. आज की इस वीडियो review कर रहे होंगे SGSITS Indore Shri Govindram Seksaria Institute of Technology and Science Indore की। तो SGSITS Indore हमारे Indore Madhya Pradesh में स्थित गवर्नमेंट engineering college है, जिसकी स्थापना 1952 में हुई। तो बात कर लें एनआरएफ रैंकिंग की, तो 2022 में 201 से 250 एनआरएफ engineering रैंक बैंड के बीच रखा गया था। हर college review डॉक्टर आज की इस वीडियो में भी सबसे पहले इंटरनेट पर जितना भी डेटा अवेलेबल है like placements, admission process, cut off structure, बहुत क्विकली डिस्कस करने के बाद आराम से इत्मीनान से college and hostel life discuss कर रहे होंगे। तो स्टार्ट कर ले placement के साथ। तुम्हारे पास एनआरएफ 2024 का रिपोर्ट है जो SGSITS ने एनआरएफ के पास सबमिट किया। तो इस एनआरएफ 2024 के रिपोर्ट में 2023 तक के कुछ placement डिटेल्स हैं, जिसके हिसाब से 2023 में टोटल 776 स्टूडेंट्स ने बीटेक से ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, जिसमें 462 स्टूडेंट्स प्लेस्ड। यानी कि इस डेटा के हिसाब से सभी बीटेक ब्रांचेस को मिलाकर ओवरऑल placement परसेंटेज 2023 में लगभग 60 परसेंटेज, साठ परसेंटेज के आसपास रहा। वहीं अगर बात कर ले मीडियन सैलरी की, तो 2023 में सभी बीटेक ब्रांचेस को मिलाकर ओवरऑल मीडियन सैलरी 7.6 एलपीए रहा। बात कर ले किस प्रकार के ब्रांचेस है, तो लगभग आपको हर प्रकार के मिक्स ब्रांचेस देखने को मिल जाएंगे। Biomedical engineering, biomedical engineering in Hindi medium, civil engineering, computer science and engineering, computer science and engineering for Jammu and Kashmir migrant seat, इसी के साथ computer science and engineering for Jammu and Kashmir resident seat, electrical engineering, electronics and instrumentation engineering, electronics and telecommunication engineering, industrial and production engineering, information technology और मैकेनिकल engineering. तो लगभग हर प्रकार के मिक्स ब्रांचेस देखने को मिल रहे हैं, जिसके वजह से 60% placement परसेंटेज बहुत ज्यादा कुछ बढ़िया तो नहीं है, मतलब उतना कुछ खास भी नहीं है, लेकिन कंप्यूटर साइंस IT जैसे ब्रांचेस लेते हो तो आपको बढ़िया एक अच्छा खासा placement परसेंटेज देखने को मिल जाएगा। यानी कि अगर एक अच्छा खासा हार्ड वर्क अगर आप पुट करते हो, अच्छा खासा एफर्ट पुट कर रहे हो, तो कुछ ना कुछ हमें बढ़िया placements देखने को मिल जा रहे होंगे। बात कर ले admission प्रोसेस की, तो सबसे पहले आप jee main का एग्जाम दे रहे होंगे। jee main के एग्जाम में जो भी रैंक बनेगा उसके बेसिस पर DTE MP counselling के थ्रू आपको कॉलेजेस एंड ब्रांचेस अलॉट हो रहे होंगे और home state and other state candidates हर प्रकार के स्टूडेंट्स admission ले पा रहे होंगे। बात कर ले cutoff की, तुम्हारे पास jee main 2021, 22 और 23 general student last round closing rank के cutoff के स्क्रीनशॉट लगे हुए हैं। लाइक कंप्यूटर साइंस engineering 2023 में क्लोज हुआ था 22,634 रैंक पर, और बाकी सारे ब्रांचेस की आप देख पा रहे हो। अब अगर आपको हर ईयर, हर राउंड, हर कैटेगरी cutoff चाहिए तो आप शिक्षा के वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो। बात कर ले fee स्ट्रक्चर की, तुम्हारे सामने detailed institute fee, tuition, hostel, mess fee का स्क्रीनशॉट लगा हुआ है, जिसमें अगर इन टोटल बात कर ले 4 साल के बीटेक fee की, तो इंस्टीट्यूट, ट्यूशन, hostel में सब कुछ मिलाकर लगभग साढ़े छह से सात लाख रुपए लग जा रहा होगा 4 साल के अंदर। तो फाइनली हम पहुंचते हैं अपने college and hostel life most awaited topic के ऊपर। तो सबसे पहले इसी पॉइंट के साथ स्टार्ट करना चाहूंगा, हमारा SGSITS Indore, Indore Madhya Pradesh में 35 एकड़ campus एरिया के अंदर एक डिसेंट नॉर्मल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहा होता है। बहुत कुछ खास भी नहीं है और कहीं फैसिलिटीज लैकिंग भी नहीं है। hostel फैसिलिटीज में थोड़ी सी कमी बताई गई है, लाइक बहुत ज्यादा रूम्स अवेलेबल नहीं है, बहुत गिने चुने स्टूडेंट्स को ही रूम मिल पाते हैं। First come first serve basis, यानी कि जो पहले आएंगे उन्हें पहले hostel मिल रहे होंगे।
लेकिन अगर आप दूर से आ रहे हो, अगर आपको hostel नहीं मिल पा रहा उस केस में भी आपको बहुत ही मतलब एक किलोमीटर के अंदर अंदर बहुत सारे रेंटेड रूम पीजी आपको देखने को मिल जाएंगे एट अफोर्डेबल रेट और डिसेंट फैसिलिटीज। बट अगर बात कर ले hostel की, तो hostel में हमें देखने को मिल जाते हैं three seater room with decent facilities. एक normal government engineering, state government engineering college type की फैसिलिटीज देखने को मिलने वाली है with limited sports facilities. Normal basic जो क्रिकेट, फुटबॉल, यही सारी चीजें हमें देखने को मिलेंगी। और जो भी थोड़े बहुत मेजर स्पोर्ट्स फैसिलिटीज होते हैं, बहुत बेसिक बेसिक स्पोर्ट्स फैसिलिटीज है, बहुत ज्यादा सारी चीजें हम नहीं सोच सकते। लाइक आप आई आई टीज, एन आई टीज, बड़े बड़े top private and government colleges में देखते हो, बहुत ज्यादा डाइवर्स स्पोर्ट्स फैसिलिटीज, उस प्रकार की चीजें नहीं है। लेकिन एक स्टेट गवर्नमेंट engineering college से जिस प्रकार की चीजें हम उम्मीद करते हैं, उस हिसाब से आपको एक नॉर्मल डिसेंट इंफ्रास्ट्रक्चर देखने को मिलने वाला है विद अ नॉर्मल क्लासरूम हो गया, जो भी आपके स्मार्ट बोर्ड वाले फैसिलिटीज हो गए, स्मार्ट क्लासरूम्स, यही सारी चीजें हमें देखने को मिल जा रही होती हैं। बात कर ले अपने अगर टेक्निकल इवेंट्स की, technical and cultural event fest societies clubs की, तो डिसेंट नंबर ऑफ आपको टेक्निकल एंड कल्चरल आपको club, student activities, societies, clubs देखने को मिल जाएंगे। और इसी के साथ नॉर्मल लेवल पर आपके टेक्निकल एंड कल्चरल फेस्ट भी हो जा रहे होते हैं, यानी कि जो भी सारी चीजें आपको एक नॉर्मल डिसेंट college लाइफ मिलने वाला है। और अपने समय का एक प्रेस्टीजियस इंस्टीट्यूट भी है, जिसके वजह से हमें चीजें थोड़ी बहुत एक किसी भी नॉर्मल गवर्नमेंट engineering college से थोड़ी बेटर देखने को मिलती हैं। और जहां तक हमने बात कर लिया placements का, तो अगर आप कंप्यूटर साइंस आईटी जैसे डिपार्टमेंट में जा रहे हो तो ठीक ठाक एक बढ़िया placement रिकॉर्ड देखने को मिल जाएगा। जिस आप jee main रैंक पर जा रहे हो, जो भी fee स्ट्रक्चर लग रहा है, तो उस हिसाब से चीजें नॉर्मल है, with a proper central library हो गया, जो भी सारी चीजें हैं, तो इसी प्रकार से चीजें चल रही होती हैं। बात कर ले अगर कनेक्टिविटी की, तो बढ़िया कनेक्टिविटी भी हमें देखने को मिल जाता है। नियरेस्ट रेलवे स्टेशन सिर्फ और सिर्फ ढाई किलोमीटर दूर है Indore junction railway station, बारह किलोमीटर दूर है देवी अहिल्या बाई होलकर एयरपोर्ट Indore. कुछ चीजें hostel एंड mess फैसिलिटीज में अधूरी रह गई। सबसे पहले mess के अंदर बात करें तो कुछ स्टूडेंट्स को mess की फैसिलिटीज बहुत ज्यादा पसंद नहीं आई है, तो जिसकी वजह से जो भी कैंटीन कैफेटेरियाज आपके अवेलेबल है इंस्टीट्यूट के अंदर, वहां ज्यादातर स्टूडेंट्स का टाइम बीत रहा होता है, वरना एक एवरेज mess फैसिलिटी है तो चाहो तो मैनेज कर सकते हो। और बात कर ले hostel के अंदर, तो लगभग रात के नौ बजे हमें कर्फ्यू टाइम बताया गया है, यानी कि रात के नौ बजे के बाद आप hostel से बाहर नहीं जा सकते। अब जो भी स्टूडेंट SGSITS Indore से इस वीडियो देख रहे हैं, अभी तक का आपका अपना college एक्सपीरियंस कैसा रहा है, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी आपके अपने college ओपिनियन हो, या फिर आज की इस वीडियो में किसी पॉइंट से सहमत या असहमत हो, या किसी पर्टिकुलर ब्रांच के लेटेस्ट अपडेटेड placement डेटा अवेलेबल हो, कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना ना भूलें। आज की इस वीडियो में इतने ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दिल खोलकर करिएगा, और अगर कुछ दिल की बातें, कुछ मन की बातें लिखकर बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए तो है। Thank you for watching this video. Goodbye, nice wish you all the best for future. Enjoy your journey.